गुजरात जायंट्स और भीलवाड़ा किंग्स के बीच खेले गए रोमांचक मुकाबले में एक बार फिर इरफान पठान और यूसुफ पठान ने ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए विरोधी टीम के गेंदबाजों के परखच्चे उड़ा दिए। दोस्तों, अगर आप भी यूसुफ पठान और इरफान पठान को दुनिया के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर बल्लेबाजों में से एक मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भीलवाड़ा किंग्स का पहला विकेट दसवें ओवर में कुल 117 रन के स्कोर पर गिरा। इसके बाद भीलवाड़ा किंग्स की तरफ़ से बल्लेबाजी करने आए कप्तान इरफान पठान। मैदान पर आते ही गुजरात जायंट्स के गेंदबाजों पर टूट पड़े। आपको बता दें कि इरफान पठान सैंतीस साल के हो चुके हैं, लेकिन लेजेंड्स लीग में जिस अंदाज में इरफान पठान बल्लेबाजी कर रहे हैं, उसे देखकर ऐसा लग रहा है मानो कोई 20-22 साल का युवा बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहा है। दिलचस्प बात यह है कि इरफान पठान शानदार गेंदबाजी और बल्लेबाजी के साथ साथ बेहतरीन कप्तानी भी कर रहे हैं। गुजरात जायंट्स के खिलाफ एक चौका और तीन शानदार छक्के की मदद से इरफान पठान 34 रन की तेज तर्रार पारी खेलकर आउट हुए। पारी के सत्रहवें ओवर में कुल एक सौ चौहत्तर रन के स्कोर पर छोटे भाई के आउट होने के बाद मैदान पर बड़े भाई यानी यूसुफ पठान का आया तूफ़ान। आपको बता दें कि यूसुफ पठान मैदान पर आते ही एक के बाद एक दो शानदार छक्के जड़ दिए। दरअसल इस मुकाबले में यूसुफ पठान को पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी के लिए भेजा गया। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो अगर यूसुफ पठान तीसरे या फिर चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आते तो शतकीय पारी खेल सकते थे। अब तक पूरे टूर्नामेंट में यूसुफ पठान और इरफान पठान ने जिस अंदाज में आक्रामक बल्लेबाजी किया है, उसे देखते हुए भारतीय टीम के फैंस दोनों भाइयों को एक बार फिर टीम इंडिया में शामिल करने की मांग कर रहे हैं।